और आपका अपना निरंकार शर्मा आपके अपने YouTube channel technical tejasvi kisan पर आप सभी का स्वागत करता हूँ। किसान साथियों, आज हम आए हैं राजसन एग्रो इंजीनियर्स पंजाब में। तो किसान साथियों, अहमदगढ़ में ये पड़ता है और आज आपको हम दिखाने वाले हैं reaper. गेहूं काटने के काम आते हैं reaper किसान साथियों, और मक्का, ज्वार इससे आप काट सकते हैं। और जितने भी किसान साथियों, इससे प्रोडक्ट आप जो जैसे धान हो गया, इससे धान की धान की फसल जैसे आ रही है, इससे आप धान काट सकते हो, जिससे क्या आपका समय बच जाएगा और जिससे आप ज़्यादा जो है जल्द से जल्द अपना जो अगली फसल बोने के लिए कार्य कर सकते हो। तो किसान साथियों, भारत सरकार कृषि मंत्रालय से मंत्रालय से मान्यता प्राप्त राजसन एग्रो इंजीनियर्स लाए हैं आपके लिए reaper. तो नमस्कार साथियों, आपको हम मिलाते हैं अब जो है राजसन राजसन एग्रो इंजीनियर्स के मालिक मनीष जी से, और क्या-क्या वो आज दिखाने वाले हैं किसान भाइयों के लिए। सबसे पहले उनका स्वागत करते हैं। नमस्कार जी।
नमस्कार जी शर्मा जी, आपका भी बहुत स्वागत है यूपी से अहमदगढ़ पधारने पे।
जी। जी।
तो नमस्कार किसान भाइयों, सत श्री अकाल, आदाब। मैं आपका दोस्त मनीष कुमार राजसन एग्रो इंजीनियर से स्वागत करता हूँ शर्मा जी के यूट्यूब चैनल पे। और आज मैं आपको जो सबसे बड़ी और सबसे न्यूज देने वाला हूँ, हम लोग लेके आए हैं चार टायरों वाला reaper. चार टायरों वाला reaper का मतलब है कि आप इसके ऊपर बैठ के फसल काट लोगे। अभी दो टायरों वाला बेचते हुए तो हमें कई साल हो गए हैं और किसान भाइयों की मंशा थी कि हमें चल के काटने में थोड़ी तकलीफ होती है, तो आप कुछ ऐसा करके दीजिए ताकि हम बैठ के ही काट लें।
जी। जी।
तो मैं आज लेके आया हूँ, ये देखो दो टायर reaper के और दो मेरी कुर्सी के, चार टायर, चार टायरों वाला reaper है जो कि लाइट भी लगा दी है हमने।
जी। रात में भी कार्य कर सकते हैं इससे।
आ, आप रात में काम कर सकते हो, सड़क पे जाना है तो आप सड़क पे भी अंधेरे में कार्य अपना ख़त्म करके घर को जाना है तो वो भी कर सकते हो।
जी। जी।
तो ये आपको मैं पूरा ये वीडियो जो दिखाऊंगा और उसके बाद हम आपको इसके अंदर क्या-क्या हमने चेंज किया है और क्या कैसे ये कार्य करती है, इसकी डेमो वीडियो जैसे ऊपर बैठ के लोग काट रहे हैं तो वो भी दिखाऊंगा।
तो किसान साथियों देखिए, आप इससे जो है धान कटाई इससे कर सकते हैं, आप जो है इससे गेहूं की कटाई कर सकते हैं, ज्वार इससे काट सकते हैं, बाजरा इससे काट सकते हैं किसान साथियों, मक्का मक्का भी इससे आप काट सकते हैं। किसान भाइयों, आजकल जो है मजदूरों की काफ़ी समस्या हो गई है, जिससे कि किसान साथी निजात पाने के लिए, गेहूं कटाई के लिए, धान कटाई के लिए किसान साथियों को मजदूर नहीं मिल पाते हैं, काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो इसके लिए किसान साथियों आपके लिए लाए <clears throat> लाए हैं राजसन एग्रो इंजीनियर्स, आपके लिए लाए हैं reaper. तो सर जी ये बताइए, ये कितने एचपी के इंजन में आती है और इसकी पावर क्षमता कितनी है और इसकी जो है टैंक कैपेसिटी कितनी है सर?
जैसा कि शर्मा जी ने बताया है आपको कि आप इसमें बहुत प्रकार की फसलें काट सकते हो, तो मैं आपको इसकी जो है रिव्यू वीडियो करके दिखाऊंगा कि आपकी जो डेमो वीडियो जो म, म, मतलब मेरे किसानों से मेरे को आती है, आपके पोरबंदर में मैंने इससे धनिया भी काटा है, जामनगर में मैंने इससे सात आठ फुट का मक्का ज्वार बाजरा गौशाला में काटा है, ऐसे कुरुक्षेत्र में गौशाला में चल रही हैं, संगरिया में गौशाला में चल रही हैं, और आपके सालासर जो कि हनुमान जी की धरती है वहाँ पे गौशाला में मेरी मशीनें चल रही हैं।
डेमो, जी। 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 जी।
तो बहुत से किसानों ने बहुत सी हमने इसके ऊपर आर एन डी कर ली है और बहुत सी फसलें कटवा के देख ली हैं। इस reaper के साथ जो हम लोग कटिंग करेंगे, ये देखो जैसे कि इसके ब्लेड हैं, मात्र एक इंच से ज़मीन से ये काटेगा।
हम्म। जी। जी।
और उसके बाद आपकी जो फसल की साइज़ है, हाइट है, जो भी फसल इस हाइट की मतलब लगभग 20 इंच से ऊपर की है तो ये reaper उसको काट देगा।
जी। जी। जी।
और जो भी फसल 8 फुट हाइट की है, मक्का ज्वार बाजरा 8-9 फुट हाइट की है, उसको काट के बड़े आराम से एक साइड पे गिराएगा।
हम्म। जी।
और सबसे बड़ी जो खासियत है इसके अंदर जो इंजन मेन पार्ट है, बहुत से लोग आपको मिलेंगे जी मेरा ये इटली का है, जी मेरा ये फलाना है, ढिमका है, मैंने ये बना दिया, मैंने वो बना दिया, खाली एक स्टिकर लगा दिया, कभी इसको पौने आठ का बना दिया उसी इंजन को, कभी सात का बना दिया, क्योंकि वो कंपनी के इंजन नहीं है।
जी। जी। जी।
मेरे इंजन जो है Honda G X two hundred engine है।
जी।
अगर आप कंपनी की वेबसाइट पे जाके देखोगे तो ये लगभग साढ़े छः सात एच पी का इंजन है। और उसके बाद आपको ये लाइट दी है हमने ताकि आप वो बैटरी के साथ इसको ऑन कर लो। और जैसे अंधेरे के अंदर आपने फसल काटनी है, जैसे गेहूं के दिनों में दिन बहुत बड़े होते हैं तो लोग शाम तक काम करते हैं, तो ये कर सकते, लाइट लगा दोगे।
जी।
और सबसे बड़ी जो चीज़, नई चीज़ हमने जो की है, ये दो टायर दिए हैं, एरोप्लेन जैसे टायर दिए हैं, आपकी फसल ज़मीन के हिसाब से चलेंगे।
जी। जी।
और इधर आकर हमने ये दिए हैं। और इस reaper में जो सबसे बड़ी खासियत है, इसके अंदर डिफरेंशियल गियर होते हैं।
हम्म। जी।
डिफरेंशियल गियर है, ये क्लच आप इसको इधर को दबाओगे तो ये मशीन अपने आप इधर को कटेगी, उसको उधर को दबाओगे तो ये खुद ब खुद उस उधर को मुड़ेगी, मतलब आपको जोर लगाने की जरूरत नहीं।
जी। अच्छा जी। जहाँ पर जहाँ पर आपको जाना है ऑटोमेटिक ही अपने इस हिसाब से मोड़ेगी।
नहीं देखो, जो हम फसल काटते हैं, जाना तो मोड़ना ही है। जब हम फसल भी काटते हैं तो खेत के चारों तरफ घूम के ऐसे काटना होता है, तो उससे उस चक्कर में हमें हर, जैसे जितना बड़ा खेत है, हर मोड़ पे एक एक गेड़ा राउंड लगाने के लिए तीन मोड़ तो मोड़ने होते हैं फार्मर को।
जी जी। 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 जी।
और नॉर्मली जो है हम टिलर के साथ भी लगाते हैं तो उसमें क्या है कि मैनुअली मोड़ना पड़ता है और पतले पतले टायर होते हैं। जैसे आपकी ज़मीन रतीली है या कीचड़ वाली है, एमपी के ये सिवनी साइड के जहाँ आपके ये एरिया ग्वालियर साइड का है, वहाँ पे मैंने इतने इतने पानी में जो धान की फसल कटवाई है इस reaper से, और 100 परसेंट इन टायरों की वजह से, इन टायरों की बदौलत और डिफेंशियल केयर की बदौलत ये सीकर जैसे रेतीले एरिया में भी मैंने इससे कटवाया है।
जी। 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 जी जी। जी।
और आपके यूपी के जो बिल्कुल फतेहपुर साइड से आगे का एरिया है, जहाँ पे बहुत मिट्टी चिकनी है और पानी बरसता है, बिहार के गोपालगंज साइड में जहाँ नदियाँ उफान पे रहती हैं, वहाँ पे धान के खेत में पानी खड़ा रहता है।
जी। जी। जी।
तो बहुत सा एरिया जो आपका झारखंड का है उसमें भी पानी जो है खड़ा रहता है। तो मेरी मशीनें आप झारखंड में लगोगे तो लोहरदगा, कुरू में मेरे पास बहुत से फार्मर हैं, आपके गिरडी में, पलामू तक, इधर हजारीबाग में, गुमला में, रांची में, मतलब एक पूरा जो है सेगमेंट है। इन दिनों जैसे अभी असम में धान की फसल आने वाली है और आपके वेस्ट बंगाल में धान की फसल आने वाली है, कटिंग का टाइम आने वाला है और मोस्टली हमारे सारे इंडिया के अंदर ही जो दो तीन महीने बाद धान की फसल कटनी है।
धान का काम। जी।
तो ये मेरी मशीन आपके नैनीताल में, मैं आपको डेमो वीडियो दूंगा और लोगों के नंबर भी दूंगा जो लोग इसको चला रहे हैं और कुर्सी पे बैठ के कटिंग कर रहे हैं।
जी। जी।
बहुत शानदार कटिंग हो रही है।
जी सर जी, इसकी बात करते हैं ब्लेड ब्लेड की, जैसे किसी मतलब साल दो साल हो गए और ब्लेड घिस जाते हैं तो उसके लिए किसान साथी कैसे इसके ब्लेड चेंज कर सकते हैं?
देखो शर्मा जी, ये बहुत ही उम्दा क्वेश्चन किया आपने।
जी।
हम लोग जो इसके ऊपर ब्लेड लगाते हैं, नॉर्मली क्या है कि जितने लोग हैं चद्दर की कटिंग वाले ब्लेड यूज़ करते हैं, मेरे ये ब्लेड फोर्जिंग वाले ब्लेड होते हैं।
जी। जी। जी।
नॉर्मली हल्की फुल्की चीज़ उसमें ये ना तो मुड़ते हैं ना ही ये मतलब इसकी धार कम होती है और बहुत लंबी लॉन्ग लास्टिंग है।
जी।
मैं इसकी जो लाइफ की बात करें, अगर सब कुछ सही चल रहा है तो 500 एकड़ फसल ये काटने के बाद चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है।
जी।
और आ, हम लोग ये ब्लेड हमारे पास इसका एक एक स्पेयर पार्ट है, बहुत ही साठ सत्तर रुपये का एक ब्लेड है और पूरी मशीन के तीन हज़ार के ब्लेड आएंगे।
जी।
पूरी आपको स्टेप चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, रिपटें और लगाकर आप खुद ही इसको चेंज कर लोगे।
जी।
बट अगर नॉर्मली जैसे किसान इसको चला रहा है तो उसको कोई ऐसा ना हो कि उसका भाई सीजन का काम चल रहा है, फसल कट रही है, तो उसके बीच में कोई काम रुक ना जाए।
जी। बीच में रुक जाए। हम्म जी।
तो मैं अपने किसानों को कम्प्लीमेंट्री कम्प्लीमेंट्री में एक तो देखो ये तेल डालने वाली कीप जो आपको गियर ऑयल में गियर डालना है, और एक ये एक्सीलेशन और गियर वाली दो तारें और ये वाले सात आठ ब्लेड जो ये चेन का टुकड़ा और ये वाला सब कुछ रिपटे रुपटे, ये छोटी छोटी चेन की होड़ियाँ, मतलब मेरे किसान का अपने काम चलते हुए भेज तो हम यहाँ से भी देंगे, बट आपका तुरंत के लिए जो समाधान हो जाए उसके लिए उतना टूल्स मैं कम्प्लीमेंट्री अपनी मशीन के साथ देता हूँ, जो कि लगभग 1500 से 2000 का होता है।
जी। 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 जी, टूल इसके टूल बॉक्स में देते हैं। जी। जी। जी जी। जी। जी।
उसके अंदर जैसे ये प्लास्टिक का सामान है, कोई लोहे की चीज़ आ गई या किसी ने शरारत से तोड़ ली है, तो ये दो प्लास्टिक के जो घूमने वाले पंखे हैं, ये भी मैं कम्प्लीमेंट्री इसी कीमत में, इसी प्राइस में अपने किसान को देता हूँ।
जी। जी। ये साथ में देते हैं। सर जी इसकी कीमत कीमत कितनी रहने वाली है सर जी?
देखो, आप जब मार्केट में देखते हो तो बहुत से आपको reaper मिलेंगे जो चार टायरों वाले हैं, ऊपर बैठ के काटने वाले हैं, कोई साढ़े तीन का है, कोई साढ़े चार का है, कोई साढ़े पाँच का है।
जी। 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 जी।
हमारी जो रही है, शुरू से ही मेरी फितरत रही है कि मार्जिन तो लेना है, किसी का गला काट के अपने बच्चों का पेट नहीं पालना है, एक नॉर्मल सा मार्जिन लेना है और अपने किसान को अच्छी कीमत के अंदर अच्छी क्वालिटी पर आ, मतलब देनी है।
जी। जी।
तभी वो मेरे को, हम लोग कहते हैं कि हमारी कंपनी को उन लोगों ने अमर कर दिया है जो आने वाली कई पीढ़ियों तक इसको याद करेंगे।
जी।
तो मैंने सबसे पहले आप देखोगे इंजन, इंजन जो है होंडा का है, आईएससी इंजन है।
जी। जी।
इसकी जैसे साथ में पूरी ये किट देते हैं हम लोग, मैनुअल देते हैं।
अच्छा जी। जी।
नॉर्मली जितने चाइना चूना वाले हैं कोई इसका ऐसा मैनुअल नहीं होता, कोई इंजन के साथ सर्विस बुक नहीं होती, वो सारी हम इसके साथ देते हैं।
हम्म। जी। जी।
और अब आ गई प्राइस की बात, तो प्राइस तो मैंने बहुत सोच समझ के रखी है।
जी।
अभी हम लोग इसकी प्राइस जो है एक लाख साठ हज़ार रुपये आने वाले सीजन जैसे सीजन स्टार्ट होगा, क्योंकि आपको सभी को पता है कि लोहे के, प्लास्टिक के, एल्यूमिनियम के जो प्राइस है 25 से 30 परसेंट जो राइज हो गए हैं।
जी। काफ़ी दाम बढ़ चुके हैं। जी।
बट मैं अभी क्यों भी किसान भाई आपके माध्यम से मेरी कंपनी को ऑर्डर करेगा तो ये होंडा के इंजन के साथ, ये पूरी सामान के साथ, ये कुर्सी के साथ उनको पंद्रह हज़ार रुपये डिस्काउंट देने वाले हैं।
जी। जी।
एक लाख पैंतालीस हज़ार में ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी मेरा किसान मंगवाएगा, डिलीवरी फ्री रहती है हमारी इस प्रोडक्ट के लिए।
दे रहे हो। जी।
तो आप जब भी ऑर्डर करो, ये मतलब आप ध्यान रखो, क्योंकि मशीन तो आपने लेनी है, खाली आप दस हज़ार रुपया डालकर ऑर्डर कर सकते हो, अपनी मशीन बुक करवा के रख सकते हो।
अच्छा जी। जी।
इसको दो महीने बाद भी आप बोलोगे तो हम दो महीने के बाद भी भेज देंगे, आप बोलोगे आपको तीन महीने बाद चाहिए तो आपकी प्राइस एक फ़िक्स हो जाएगी।
जी।
इसी रेट के अंदर आपको तीन महीने बाद भी देने वाले हैं, जो कि पंद्रह से बीस हज़ार इसकी प्राइस बढ़ने वाली है।
सर सर जी इसमें जो जैसे बुकिंग कराए इसकी जो है तो इसमें कितना एडवांस इसमें जमा करने पड़ेगा?
देखो ऐसा है, अगर आप बुक करवाना चाहते हो, आपके पास ज़्यादा पैसा नहीं है तो आप पाँच हज़ार की पेमेंट डाल के इसको बुक करवा सकते हैं।
जी। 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 जी।
बट जब हम इसको डिस्पैच करेंगे तो पाँच हज़ार रुपये आपको दो महीने बाद और डालना होगा एज एडवांस।
जी। जी।
तो उसके बाद जब बाकी की एक लाख पैंतीस हज़ार कीमत है तो वो आपकी जब आपको आपके कार्य क्षेत्र के अंदर जहाँ जहाँ पे आप रहते हो वहाँ पे मिलेगी मशीन, तो उस टाइम बाकी की पेमेंट आप गति कोरियर वालों को कैश भी दे सकते हो, मेरी कंपनी में एडवांस से डाल भी सकते हो।
जी।
तो हम लोग इसकी C O D D O D cancel करवा देते हैं। हाँ, दूसरी चीज़ और है जो मेरे किसान भाई जल्दी जल्दी में नहीं करते, जैसे उनको मशीन मिलती है, इंजन फिट किया, गियर फिट किया, तुरंत इसको स्टार्ट करके उनकी चलाने की मंशा होती है।
जी। सर जी जैसा कि कोई इसकी जो है आने की विजिट करना चाहे आपकी कंपनी में तो वो कैसे कर सकता है, इसका पूरा पता क्या है?
हम्म। उसका पूरा पता है, देखो ये नीचे दिए हुए नंबरों पे आप मेरे जो स्क्रीन पे चल रहे हैं, मेरे कॉलिंग स्टाफ से आप हमारी लोकेशन मांग सकते हो।
स्क्रीन। जी। जी।
अगर आपको आना है तो आप स्प्रे मैन की गूगल पे लोकेशन लगाओगे तो स्प्रे मैन अहमद करते ही हमारी लोकेशन आ जाएगी।
जी। जी।
सेकेंडली, आप जब आना चाहते हो तो आप लोग जो है लुधियाना एक मानचेस्टर शहर है, पूरे इंडिया का, पंजाब के अंदर है, तो वहाँ पे बहुत बड़ी इंडस्ट्री है।
जी। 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 जी।
वहाँ से मात्र 20 किलोमीटर पे मेरा एक छोटा सा जो शहर है अहमदगढ़, अहमदगढ़ से पहले ही हमारी फैक्ट्री है।
जी। जी। जी।
तो हम लोग ये इसमें अगर आप लोग इंजन डीजल का लेना चाहते हो डीजल का भी लगाते हैं, अगर आप पेट्रोल का लेना चाहते हो होंडा के भी लगाते हैं।
जी।
अगर आपके पास इंजन खुद भी है तो हम बिना इंजन के भी दे देंगे।
सर जी। सर जी ये इसमें क्या नई टेक्नोलॉजी दी गई है?
देखो, इस इंजन में कई लोगों का होता है कि हमें बड़ी पावर चाहिए और डीजल में चाहिए।
जी। जी।
इसके अंदर जो इंजन की पावर है वो नाइन एच पी रहती है।
जी। जी। अच्छा
नाइन एच पी पावर बहुत बड़ी पावर है, तो हम इसको इंजन भी जो है वो चाबी से स्टार्ट होने वाला देते हैं।
जी। जी।
इसमें एक एमरॉन की बैटरी रहती है जहाँ पे अठारह एम्पेयर की, और साथ में ये पूरा जो सेल्फ स्टार्ट इंजन रहता है।
जी। जी। जी जी जी।
तो ये मशीन भी मेरी बहुत सी पॉपुलर है। आपके गुजरात में अहमदनगर में आप चलोगे, आप चलोगे इसके सूरत में, आप चलोगे पोरबंदर में, आप चलोगे जामनगर में, आप चलोगे आनंद में, राजकोट में, बहुत सी मशीनें हैं जो डीजल के साथ चलती हैं।
जी। सर जी इसकी कीमत कितने रहने वाली है?
इसकी कीमत हम लोग अपने किसान भाइयों को जो एक लाख चालीस हज़ार के अंदर दे देंगे, बट इसकी कीमत आने वाले सीजन में अभी दो तीन महीने बाद तीस हज़ार रुपया बढ़ने वाली है, एक लाख सत्तर हज़ार होने वाली है।
जी। जी। बढ़ने वाली है। जी।
और जो भी मेरा किसान भाई इस ले, इसको लेने का इच्छुक है, मेरी उनको ये आ, मतलब एक तरह की सलाह है कि आप अपनी मशीन बुक करवा के रखो ताकि हम आपको इसी प्राइस के अंदर उसको दे पाए।
जी। जी। सर जैसे क्या कोई किसान भाई जो है किराया भी करना चाहते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो जो है इसे नहीं ले सकते और वो जो है एक तरीके से धान काटने की मशीन का किराया करते हैं, तो किराए वाल किराएदारों के लिए ये कैसा मुनाफे का सौदा हो सकता है?
भाई साहब, बहुत से मेरे जो किसान भाई हैं, एक मेरे इधर पोरबंदर साइड में लीला भाई करके है, आज से चार साल पहले reaper ले जा, अब उसके पास चार मशीनें हैं मेरी।
जी। जी। जी।
वो लोग, उस बंदे की वर्डिंग है कि मैं एक मशीन से रोज़ का चार से पाँच हज़ार कमा लेता हूँ।
रुपए कमा सकते हूँ।
उसका मतलब क्या है कि वो इसी से जो है मक्का काटता है, इसी से बाजरा काटता है, इसी से धनिया काटता है।
और किसान भाइयों की।
वहाँ पे धनिया की बहुत बड़ी खेती होती है।
जी। जी।
तो ऐसे मेरा नैनीताल में कस्टमर है, ऐसे मेरे कुरू में कस्टमर हैं, वो लोग इसको जो है रोज़ का जो नॉर्मली है, जबलपुर में है एक मेरा फार्मर, तो वो सब जो है मनोज करके, तो वो आप इससे अच्छी इनकम करते हैं।
जी। जी। जी।
नॉर्मली आप मान लो चलो पाँच हज़ार तो नहीं तो तीन हज़ार तो इसकी बेसिक अगर आपके पास अच्छे से आप काम करते हो तो तीन हज़ार रुपये।
जी। लबन
एक मेरा इधर आपके आ, क्या बोलते हैं हरियाणा में फार्मर है, वो भी बहुत अच्छी कमाई कर रहा है।
यू जी। जी जी।
तो इसमें झुंझुनू साइड में है तो वो मेरे को पेहोवा में है एक अपना, ऐसे करते बहुत फार्मर्स हैं जो इसको किराए पे चलाते हैं और अच्छी इनकम करते हैं।
किसान साथियों, आप इसे जो है जैसे कि आप अपने लिए लेना चाहते हैं तो अपने लिए भी ले सकते हैं, और आप इससे इनकम कमाना चाहते हो, पैसा कमाना चाहते हो, बिजनेस करना चाहते हो, तो किसान साथियों आप इसे लेकर अपने और किसान भाइयों का फ़ायदा कर सकते हो। इससे आप काफ़ी मुनाफा इससे कमा सकते हो। सीजन में मक्का का सीजन हो, गेहूं का सीजन हो या धान का सीजन हो, और किसान साथियों इससे आप जो है काफ़ी समय तक इससे आप किराया कर लोगे, आप काफ़ी आपको मुनाफा अपने सीजन में हो जाएगा। तो किसान साथियों, आज की हम वीडियो लेकर आए थे। तो किसान साथियों, हमारे चैनल पर जो पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, बेल आइकन घंटे को जरूर दबाएं। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान। धन्यवाद।